Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा है rajasthan के प्रमुख महल। तो हम लोगों ने लास्ट वीडियो में पांच छह महलों के बारे में पढ़ा था, थोड़ा सा मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देती हूँ। तो हमने हवा महल के बारे में जाना था। एक जयपुर में है हवा महल, जिसका निर्माण जो है करवाया था सवाई प्रताप सिंह ने। दूसरा हमने देखा था हवा महल जो कि खेतड़ी झुंझुनू में है और जिसका निर्माण भूपाल सिंह ने करवाया था। तीसरा जो हवा महल है वह हमने देखा था कोटा में और उसका निर्माण करवाते हैं महाराव राम सिंह सेकंड। ठीक है, तो ये चीज आपको याद हो गई होगी। नेक्स्ट हमने चार बादल महल के बारे में पढ़ा था। एक हमने कुंभलगढ़ दुर्ग में देखा था बादल महल है, जहां पर महाराणा प्रताप का जन्म होता है। दूसरा बादल महल जूनागढ़ में है, जूनागढ़ जिसे जमीन का जेवर कहते हैं और इसीलिए कहते हैं क्योंकि बादल महल में सोने और चांदी का काम होता है और जो कि प्रसिद्ध है। तीसरा बादल महल नागौर दुर्ग में है, जो कि कलात्मक बादल महल कहलाता है। और चौथा जो बादल महल देखा वो जैसलमेर के सोनारगढ़ में है, ठीक है, जो कि rajasthan का सबसे ऊंचा भव्य महल है। तो इसी तरीके से हम लोगों को ये चीजें याद रखनी है। ठीक है, फिर हमने जोधपुर के महलों के बारे में पढ़ा था। उम्मेद भवन पैलेस जो कि महाराजा उम्मेद सिंह ने बनवाया था। जोधपुर का राई का बाग पैलेस जो कि हाड़ी रानी जसवंत दे ने बनवाया। जोधपुर का बीजोलाई का महल महाराजा जो तख्त सिंह थे उन्होंने बनवाया था। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। और फिर हमने अलवर के दो महल भी पढ़े थे। विजय मंदिर पैलेस जो कि विजय सागर झील के किनारे पे बना हुआ है, महाराजा जयसिंह ने उसका निर्माण करवाया। और दूसरा जो कि पर्यटकों के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है अलवर का लेक पैलेस, जिसे सिल्ली सेठ महल भी कहते हैं, सिल्ली सेठ झील के किनारे बना हुआ है। सिल्ली सेठ झील को देखने के लिए भी पर्यटक जो है वो काफी मात्रा में आते हैं और उस लेक पैलेस को देखने भी आते हैं। महाराजा विनय सिंह ने अपनी रानी के लिए सिल्ली सेठ महल का निर्माण करवाया था। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं मुबारक महल। तो मुबारक महल जो है चंद्र महल या सिटी पैलेस जिसे हम कहते हैं, जो कि जयपुर का है और इसमें बना हुआ है मुबारक महल। और दो मंजिला महल है ये, जिसमें एक है महकमा ए खास और दूसरा है पोथी खाना, जिसे कि लोग यहाँ पर देखने को आते भी हैं। और इस मुबारक महल का निर्माण करवाया था सवाई माधव सिंह ने। तो माँ से मुबारक है और माँ से माधव सिंह है, तो सवाई माधव सिंह प्रथम ने निर्माण करवाया मुबारक महल का। क्यों करवाया? अतिथियों के निवास स्थान के लिए इसका निर्माण करवाया गया था। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि इस यह जो महल है एक शैली में ना बनके हिंदू शैली, मुस्लिम शैली, फारसी शैली में निर्मित है। हिंदू शैली जिसे हम राजपूत शैली भी कहते हैं, मुस्लिम शैली जिसे मुगल शैली भी कहते हैं, और फारसी शैली यानी यूरोपीय शैली। तो तीन शैलियों में निर्मित है मुबारक महल। कहाँ पर है? जयपुर के सिटी पैलेस में। नेक्स्ट मुबारक महल जो है वो टोंक जिले में है और इसका निर्माण जो है वजीर उद्दौला ने करवाया था। और देखिए ये जो महल है इसमें जब बकरीद आता है, मुस्लिमों का जो त्योहार होता है, इस पर इस महल में ऊंट की बलि दी जाती है। तो यहाँ पर ये जो मुबारक महल है कहाँ का है? टोंक में। याद रखेंगे किसकी बलि दी जाती है? ऊंट की बलि दी जाती है। आ सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अब हम पढ़ेंगे चंद्र महल या सिटी पैलेस। तो एक चंद्र महल या सिटी पैलेस उदयपुर में है और एक और है जो कि जयपुर में है। उदयपुर का जो चंद्र महल या सिटी पैलेस जिसे हम कहते हैं, यह पिछोला झील के किनारे पर बना हुआ है और उदयपुर में ही है। इसकी नींव जो है वो महाराजा उदय सिंह ने पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में रखी थी। ठीक है, तो निर्माणकारी कौन है? उदय सिंह है। और इस महल में नौ चौकी महल है जिसका निर्माण भी महाराजा उदय सिंह ने करवाया था और इस महल में नौ चौकी महल में महाराणाओं का राज तिलक होता था। तो देखिए एक जो बड़ा महल होता है उसी में कई छोटे छोटे महल जो हैं वो होते हैं। जिस तरीके से हमने देखा था कि कुंभलगढ़ में बादल महल बना हुआ है और कई महलों में हमें बादल महल देखने को मिलता है। तो इसी तरीके से चंद्र महल जो उदयपुर में है, इसमें जो नौ चौकी महल है जिसका निर्माण महाराजा उदय सिंह ने करवाया था, तो इसमें महाराणाओं का राज तिलक होता था। ठीक है, और दूसरा जो महल है दिलसुख महल है, तीसरा कृष्णा कुमारी महल है। ये वही कृष्णा कुमारी हैं जिनका विवाद जो है वह मैंने आप लोगों को बताया था। कृष्णा कुमारी के लिए जयपुर के शासक जगत सिंह और जोधपुर के शासक मान सिंह के बीच में युद्ध होता है कृष्णा कुमारी से विवाह करने के लिए। तो ये चीज मैंने आप लोगों को बताई थी, दोबारा से रिपीट नहीं करेंगे। याद रखना है कृष्णा कुमारी महल जो है कहाँ पर है? ये महल जो है चंद्र महल में है या जिसे हम सिटी पैलेस कहते हैं, और यह उदयपुर में है। ठीक है, राय आंगन महल है, दिलसुख महल है और माणक महल मोती महल है। ये आपको याद रखने हैं पांचों। क्यों? क्योंकि यहाँ से एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा कि उदयपुर के चंद्र महल या सिटी पैलेस में जो पांच महल बने हुए हैं इनमें से कौन सा नहीं है। तो अब पांचों ही याद रखने पड़ेंगे। नौ चौकी महल, कृष्णा कुमारी महल, राय आंगन महल, दिलसुख महल और माणक महल या मोती महल।
तो जो फर्ग्यूसन है, इन्होंने उदयपुर का जो चंद्र महल है इसकी तुलना विंडसर महलों से की है। ये लाइन भी एग्जाम में आ सकती है, इंपॉर्टेंट है। तो एक हमने चंद्र महल देखा उदयपुर का, जिसका निर्माण उदय सिंह ने करवाया, और ये वाला जो चंद्र महल या सिटी पैलेस है ये जयपुर का है। तो इसके बारे में देखिए एक लाइन है कि शहर के बीच सिटी पैलेस नहीं है, जयपुर शहर के बीच में सिटी पैलेस नहीं है, बल्कि सिटी पैलेस के चारों ओर शहर बसा हुआ है। तो सिटी पैलेस जो है इसको बहुत ही अच्छे तरीके से इसका वर्णन किया है इस लाइन में कि शहर के बीच सिटी पैलेस नहीं बल्कि सिटी पैलेस के चारों ओर शहर है। जिस तरीके से सूर्य के चारों ओर ग्रह होते हैं, उसी तरीके से जयपुर का जो ये चंद्र महल है, सिटी पैलेस है, इसी तरीके से बना हुआ है। शहर जो है वो इसके चारों तरफ बसा है। इसका निर्माण जो है सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में सवाई जय सिंह ने अपने शिल्पी विद्याधर भट्टाचार्य के द्वारा किया था। याद रखेंगे, चंद्र महल या सिटी पैलेस जो जयपुर का है इसका निर्माण जो है सवाई जय सिंह ने किया था और अपने शिल्पी विद्याधर भट्टाचार्य के द्वारा। इसमें सात मंजिला महल हैं। कौन कौन से? सुख महल, महकमा और पोथी खाना है। इनको मिलाकर जो है मुबारक महल कहलाता है। तो हमने मुबारक महल के बारे में अभी पढ़ा था, ठीक है। इसके साथ ही शास्त्राकार महल है जहाँ पर शस्त्र रखे होते हैं, दीवाने खास है, सर्वतोभद्र है और मुकुट मंदिर है। तो ये सात मंजिला महल जो है इस महल के अंदर है। इसी महल में सवाई ईश्वरी सिंह की छतरी जो है वह बनी हुई है, ठीक है। चंद्र महल में ही सवाई ईश्वरी सिंह की छतरी बनी हुई है। नेक्स्ट है सज्जनगढ़ पैलेस। तो सज्जनगढ़ दुर्ग भी है, कहाँ पर है? उदयपुर में है। और सज्जनगढ़ पैलेस इसका निर्माण जो है वो सज्जन सिंह ने करवाया था। इसे हम मुकुटमणि के नाम से भी जानते हैं। इसका उपनाम वाणी विलास महल भी है, मानसून पैलेस भी इसे बोलते हैं। और निर्माण किसने करवाया? महाराजा सज्जन सिंह ने अपने गुरु योगेश्वर वाणी विलास के लिए सज्जनगढ़ पैलेस का निर्माण करवाया था। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा बनाया है सज्जनगढ़ पैलेस, जो कि बांसदरा की पहाड़ी पर बना हुआ है। और इसकी जो तलहटी है यहाँ पर गुलाबबाड़ी का निर्माण कौन करवाते हैं? महाराजा फतेह सिंह। याद रखना है, सज्जनगढ़ का निर्माण किसने करवाया? सज्जनगढ़ पैलेस का निर्माण सज्जन सिंह ने करवाया। और जो पास में तलहटी में जो गुलाबबाड़ी है इसका निर्माण कौन करवाते हैं? महाराजा फतेह सिंह इसका निर्माण करवाते हैं।
नेक्स्ट देखिए जल महल। तो एक जो जल महल है कहाँ है, जिसे हम जानते हैं डींग भरतपुर में, क्योंकि डींग जो है उसको जल महलों की नगरी कहा जाता है, ठीक है, और वही हम याद रखते हैं। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं जल महल जो जयपुर का है और इसका निर्माण जो है सवाई जयसिंह ने अश्वमेध यज्ञ के ब्राह्मणों को ठहरने के लिए करवाया था। तो जयपुर और आमेर इसके रास्ते में ही पड़ता है, मानसरोवर झील के पास में बीच में ही इसका निर्माण करवाया गया जल महलों का। क्यों करवाया गया? अश्वमेध यज्ञ जो किया था सवाई जयसिंह ने, तो उसके जो पुरोहित थे, ब्राह्मण थे, उनके ठहरने के लिए इसका निर्माण करवाया गया था। यह पांच मंजिला महल है और गर्भावती नदी को रोककर मानसरोवर झील का निर्माण यहाँ पर हुआ और इसी झील के पास में जल महल का निर्माण करवाया गया था। तो देखिए जल महल के निर्माण से पहले जो राजा मानसिंह थे, इन्होंने यहाँ पर गर्भावती जो नदी है इस पर बांध बनवाकर मानसागर झील का निर्माण करवाया था ताकि यहाँ जयपुर में जल आपूर्ति हो सके। तो इसी झील के पास में जल महल का निर्माण करवाया गया था। तो देखिए ये है मानसरोवर झील और यही बीच में ही निर्माण करवाया था जल महल का। किसने? सवाई जयसिंह ने। ये गर्भावती नदी है, इसको रोककर हिंदुस्तान का अंतिम अश्वमेध यज्ञ जो है वह किया गया था। तो पूछा जा सकता है एग्जाम में कि सवाई जयसिंह के द्वारा हिंदुस्तान का अंतिम अश्वमेध यज्ञ करवाया गया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जल महल ही है, कौन सा है? डींग भरतपुर का। जल महलों की नगरी डींग को कहा जाता है और rajasthan का प्रसिद्ध जल महल इसे कहते हैं। इसका निर्माण महाराजा वदन सिंह और कुछ निर्माण बाद में इनके बेटे महाराजा सूरजमल ने करवाया था। याद रखेंगे डींग भरतपुर में जो जल महल है इसका निर्माण किसने करवाया? महाराजा बदन सिंह और महाराजा सूरजमल ने इसमें सहयोग किया और जयपुर के जल महल का निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था। अकबर के मृगया महल रूपवास भरतपुर में है, गोपाल महल करौली में है, सुख महल बूंदी जैत सागर के किनारे है और अभेड़ा महल कोटा चंबल नदी के किनारे है। याद रखेंगे अकबर के मृगया महल कहाँ है? भरतपुर में। गोपाल महल कहाँ है? करौली में। सुख महल कहाँ है? बूंदी में। अभेड़ा महल कहाँ है? कोटा में। ठीक है। चित्रशाला या रंगशाला, तो तारागढ़ दुर्ग जो है बूंदी का, यहाँ भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। चित्रशाला या रंगशाला, जिसे भित्ति चित्रों का स्वर्ग भी कहा जाता है।
मचींद के महल राजसमंद में है। रूठी रानी के महल, तो ये वही रूठी रानी है जो रूठ कर तारागढ़ दुर्ग में चली गई थी, ठीक है, पृथ्वीराज सिसोदिया की पत्नी। तो रूठी रानी के महल जो हैं वह कहाँ कहाँ पर हैं? तारागढ़ दुर्ग की तलहटी अजमेर में तो है, इसके अलावा मांडलगढ़ दुर्ग भीलवाड़ा में भी है, यशोदा देव की पह शिवालय भीलवाड़ा में है और सज्जनगढ़ दुर्ग की तलहटी में उदयपुर में भी बने हुए हैं। तो आज ये टॉपिक जो है महलों का कंप्लीट होता है और नोट्स जो हैं, पी डी एफ जो है वो आप लोगों तक पहुंच जाएगी। इनको बार-बार रिवाइज करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.